जो next chapter है वो experimental in chemistry है यह हमारा second chapter है first year का जिसमें हमारे पास हम यह सीखेंगे कि हमारे पास किस तरह हमारे पास जो chemistry के अंदर techniques different experiment के लिए use होती है analytical chemistry होती ही क्या actually हमारे पास जिसमें हम किसी भी सबस्टांस की characterization करते हैं मतलब हम उसकी properties विगहरग को analysis करते हैं उसे हम क्या कहेंगे characterization के अंदर हम count कर रहते हैं उसमें कौन कौन सी हो सकते है quality हो सकती है quantity analysis होता हम मतलब वो देखते हैं को substance है कौन सा और उसकी कितनी मिगदार है तो सबसे पहले हमारे पास के इसमें difference कुछा जाता है quality analysis and quantity analysis मतलब जो हमारे पास identification करते हैं उसे quality analysis कहते हैं और जो amount को बताता है concentration को बताता है उसे quantity analysis कहते हैं next हमारे पास जो analytics के तखनीक में सबसे पहले हमारे पास वो है filtration filtration क्या करती है कि हमारे पास जो insoluble particle है insoluble particle for example यहां से हम इसको यहां आमने mixture लिया solution का जब हम इसको इसको अपर डालते हैं तो होता है कि यहां पर जो in soluble particle औरyas लिक्वड वह नीचे चला जाएगा इस तरहां हमारे पर सी नीचे काने वाला फिल्ट्री याँ यो फिल्टरे Doll रहाएगा तो अब यह कैसे होता है एक्चुली इसको देखने के हम कहते हैं कि जो इन-solubal particle होती है वो liquid से हम mixture को filter medium के जिरी है मतलब हमने यह filter रखा हुआ है center में यहाँ पर यह वला हमने filter medium रखा हुआ है इसमें हमने यह solution को डाला जिसमें हमारे पस इन-solubal particle थे इन-solubal particle जो थे व उपर रहे और बाटी जो हमने-solubal particle और liquid था वो नीजे चला गए जिसे हमने filtrate का नाम दे दिया है okay filter medium होता है क्या है actually वो करता क्या है कि जो हमारे पास इन-solubal particle होते हैं उन्हें हमारे इन-solubal particle से mixture से अलाइदा कर देता है for example इसके लिए कौन-कौन से हो सकते है filter paper हो स अब हमारे पास filter medium की selection पर depend करता है कि हमारे पास जो इन-solubal particle है उनका size क्या है अब वो size बहुत चोटा है तो हम filter के जो paper के जो पोल size है वो बढ़ा ना हो तो इस तरह वो भी नीचे आ जाएंगे इसलिए हम उसका size इस हिसाफ से रखते है कि वो इन-solubal particle हो नीचे ना जा बैस के हमारे पास जो हमने procedure देखना है वो filtration हम देखना है filter paper के जरी है कि यहाँ पर हमने एक funnel ली, funnel के अंदर हमने एक filter paper रखा filter paper के अंदर हमने mixer का solution रखा जिसमें हमने जैसे इस पर करेंगे तो वो होगा क्या कि यहाँ पर जो in-soluble particle है इस upper side पर वो यहां पर रह जैसे हम इसका नाम देते हैं फिल्ट्रेट का और बागे हमारे पास फिल्टर पेपर के ओपर जो इसको इसे में फॉल्ड किस तरह करना है, यहां पर हम ने इसको इसको एक हमारे पास है किसको फिल्टरjang लगाना चाहिए और بنوع उसके जो यह फ़नोल टीप है यह फिल रहे QiCam सरक्ल को ऺचेंगे पहले पॉइंट के अधर एक अन्दे पर पहले के अनदर आव रहाफ करेंगे टायमीटर Ăम आप जो हम फर्दर उससे haff करेंगे जिस तरह इस शेफ में हो इसको सर्कल उसा निखा रिक cassette.. डॉटर लाइन्स दिखा रहे हैं उसको इस तरह आ इसको ओपन करेंगे तो एक साइट से हम हमारे पास थ्री पीस्टीज जो है जो वाल्स है वो एक साइट पर रहेंगे और एक साइट को हम उसको निकालेंगे तो यह गोल सरकल सा बन जाएगा और जिसको हम इसमें फनल गंद करते हैं फिर इसको मजीद वो यह arrows जो हैं वो इसको शो कर रहे हैं कि किस तरह हम इसको फोल्डिंग करते जाना है और फोल्डिंग करने के बाद जब हम इसको ओपन करेंगे तो एक जो निशान होगा उसको अंदर करेंगे एक को बाहर करेंगे एक को अंदर करेंगे एक बा तो यहां पर अगर हम आम उस पर करवाएंगे तो आम प्रेशर के जरीए नीचे आएगा तो हम उसके जो स्पीड है फिल्टेशन की वह कम होगी उसको बढ़ाने के लिए हम इसको पंप के साथ जोड़ देते हैं तो होगा क्या कि यहां से प्रेशर यह अपनी तरफ वैकम अब फिल्टर कुरुसिबल में दो प्रोसेस आते हैं एक गूच कुरुसिबल होता है एक सिंटर ग्लास कुरुसिबल होता है अब इसके अंदरे देखे है कि हमर पर जो कुरुसिबल है यह एक पोर्सलेन होता है इसके बॉटम लाइन के उपर आपने देखे हैं पोर्स होते लेकिन यह हमारे पास maps है, asbestos map इसे हम कहेंगे इसंप हम asbestos matter कहती है रिय shrinkal में इसी पर यूज करते हैं हम इसके यह जो up और बनी होते हैं, इसको पर यह ड़कते हैं क्यूँ कह लेक्रला जैघ्योज कर जाते हैं जैसे हम केमनो 4 या हम HCL लेती हैं तो उसके साथ रियक्शन कर जाता है तो इसलिए हम उसको अवाइड करने के लिए प्रिवेंट करने के लिए हम इसको यहां पर रख देते हैं अब हम दूसरे आते हैं Sinter glass Crucible क्या होता है कि यह हमरे पास यह देखें गिलास से बना होगा है ठीक है क्रूसिबल हम कहते हैं कि कोई भी ऐसे शेप जो मालब हाइड तमप्रेचर को बेर कर सके तो हम क्रूसिबल कहरे होते हैं अब गिलास क्रूसिबल क्या होता है इसमें चुली गिलास का बना हो है अब यह हमारे पास होता है जो इसके अंदर हमने यहां पर इस पॉइंट को पर हमने एक Sinter glass क्रूसिबल जो हता है वो गोज क्रूसिबल से ज्यादा कन्विनियंट है क्यों कि इसको प्रिपेर नहीं कहना पड़ता क्या पहले आपने इसमें फिल्टर पेपर रखा फिर इसके अंदर आपने वह चीज़ों को लगाया आरेंज किया इसमें इस सारा फिक्स होता है इसे स झाल झाल